ये है 2022 का new Yamaha RayZR 125 CC hybrid technology के साथ। ये इंडिया का सबसे पहला Hybrid स्कूटर है जिसमें एक एक्स्ट्रा बैटरी, एक एक्स्ट्रा मोटर लगाई है, जिससे ये स्कूटर सबसे ज़्यादा माइलेज दे सके। इसकी ऑन रोड कीमत क्या है, माइलेज क्या है, टॉप स्पीड कितनी है, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इसके वाइजर के ऊपर में आपको एक ब्लू कोर Hybrid का यहाँ पर आपको स्टिकर मिलता है, जैसा कि ये Hybrid वेरिएंट है। सेंटर में आपको एलईडी पोजीशन लाइट मिलती है जो कि टी शेप में मिल जाती है और यहाँ पर आपको ग्लॉसी फिनिश के साथ एक विंडशील्ड का ग्लास, हेलोजन इंडिकेटर मिल जाते हैं। एप्रेन के दोनों साइड में आपको yamaha का स्टिकर मिलता है। फुल मैट ब्लैक फिनिश मिल जाती है, यहाँ पर नंबर प्लेट लगेगी। इसके साथ ही साइड पैनल्स की बात करें तो यहाँ पर आपको कोई भी स्टिकर वर्क नहीं मिलता। यहाँ पर आपको yamaha का लोगो मिल जाता है, मैट फिनिश मिल जाती है। इसकी हेडलैम्प सेक्शन की बात करें तो इसमें फुली एलईडी हेडलाइट का सेटअप मिलता है स्प्लिट के साथ, जिसके सेंटर में आपको हाई बीम मिलती है। इसके लो मॉडल में आपको हेलोजन हेडलाइट का सेटअप मिलता है। यहाँ पर आपको मैट फिनिश का रेड कलर में मडगार्ड मिल जाता है, जिसके साइड में देखते हैं तो यहाँ पर आपको एक यूबीएस का स्टिकर मिलता है, जैसा कि इसमें आपको यूनिफाइड ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है। इसकी आगे और पीछे की दोनों ब्रेक एक साथ काम करती हैं। आगे वाला जो टायर है वो यहाँ पर आपको नब्बे नब्बे बारह का मिल जाता है। बारह इंच के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील मिल जाते हैं और टेलीस्कोपिक फॉर्क टाइप का फ्रंट में सस्पेंशन दिया गया है। इस कलर का नाम है मैट ब्लैक और नीचे में आपको 145 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। 98 केजी इसका कर्व वेट है, जो कि एक लाइट वेट स्कूटर है। इसका जो लेग स्पेस एरिया है वो काफ़ी स्पेसियस मिलता है, जिसमें आप अपने दोनों पैरों को काफ़ी कंफर्टेबल तरीके से रख पाएंगे। और यहाँ पर आपको थोड़ा बहुत स्पेस भी मिलता है, जिसमें आप थोड़ा बहुत सामान भी कैरी कर सकते हैं। इस स्कूटर का व्हील बेस है 1280 mm का और यहाँ पर एक की पॉइंट दिया गया है। यहीं से आप इसके सीट अंडर स्टोरेज को ओपन कर सकते हैं। लेफ्ट में चाबी को मूव करके दोस्तों कुछ इस तरह की यहाँ पर आपको चाबियाँ मिल जाती हैं। सेंटर में आपको एक कैरी हुक मिलता है, जिसमें आप थैला वगैरह मार्केट जाते समय लटका सकते हैं। इसके मीटर कंसोल के नीचे में एक yamaha का लोगो दिया गया है और इसमें फुल डिजिटल मीटर कंसोल मिल जाता है ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ, जिसके कंसोल के नीचे में आपको एक डिजिटल फ्यूल गॉज मिल जाता है, ओडोमीटर दिया गया है, यहाँ पर आपको स्पीडोमीटर मिल जाता है। परफॉर्मेंस की बात करें तो जीरो से 40 की स्पीड में जाने में इस स्कूटर को मात्र 3.80 सेकंड का समय लगता है। और यहाँ पर आपको किलोमीटर की रीडिंग और यहाँ पर आपको कुछ इंडिकेशन की वार्निंग लाइट मिलती है, जैसे कि यहाँ पर एक ऑटोमेटिक स्टार्ट स्टॉप की एक इंडिकेशन लाइट मिल जाती है, जैसा कि यहाँ पर एक बटन दिया गया है जो फ्यूल एफिशिएंट करने में काफ़ी मदद करता है। यहाँ पर टर्न सिग्नल इंडिकेशन और यहाँ पर एक चेक इंजन की वार्निंग लाइट मिलती है, इको मोड मिल जाता है और इसके साथ ही यहाँ पर आपको ऊपर में एक इको असिस्ट इल्यूमिनेशन की यहाँ पर एक लाइट मिलती है, जिससे ये स्कूटर काफ़ी अच्छा आपको माइलेज देता है। तो अब मैं आपको इसके एग्जॉस्ट के साउंड को यहाँ से चेकआउट करा देता हूँ।
इसकी टॉप स्पीड की बात करें तो इसमें 90 किलोमीटर प्रति घंटे की टॉप स्पीड मिल जाती है। इस स्कूटर के जो साइड मिरर हैं वो काफ़ी यूनिक और स्टाइलिश दिए गए हैं। स्विचेस की बात करें तो यहाँ पर आपको अपर डिपर के साथ इसी बटन में आपको पासिंग वाला बटन मिलता है। यहाँ पर इंडिकेटर और हॉर्न का एक स्विच दिया गया है। इसकी सीट कंफर्ट की बात करें तो काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी की सीट मिल जाती है डुअल टोन कलर के साथ, जिसमें yamaha की ब्रांडिंग मिलती है। सात सौ पिचासी एम एम की सीट हाइट मिल जाती है। इसकी साइड पैनल्स के ऊपर सिग्नस रे जेड का स्टिकर दिया गया है और नीचे आपको 125 सॉलिड गियर का यहाँ पर आपको स्टिकरिंग मिल जाती है, जो कि इस स्कूटर को काफ़ी प्रीमियम लुक देते हैं। यहाँ पर आपको मैट फिनिश मिलती है, जो कि विदाउट कलर कोटिंग के साथ है, जिसमें आपको कलर नहीं मिलता है। एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाते हैं फुल रबड़ की ग्रिपिंग के साथ, जो कि पिलियन के लिए काफ़ी कंफर्टेबल हैं। इंजन को ठंडा करने के लिए यहाँ पर आपको एक एयर कूलिंग फ़ैन मिलता है। यहाँ पर आपको इंजन ऑयल का कैप और इसका जो एग्जॉस्ट है वो यहाँ पर आपको फुल ब्लैक कलर में मिलता है, जो कि फाइबर बॉडी के साथ है, जिसमें आपको yamaha की ब्रांडिंग मिल जाती है। इसके रियर सेक्शन की बात करें तो पीछे से ये स्कूटर कुछ इस तरह का दिखता है, जो कि काफ़ी स्पोर्टी है। यहाँ पर जो ग्रेवरेल दिया गया है वो फुल मैट ब्लैक फिनिश के साथ है, जो कि मेटल बॉडी में है। हेलोजन यहाँ पर आपको टेल लाइट मिल जाती है, नीचे रिफ्लेक्टर हेलोजन इंडिकेटर मिल जाते हैं, दोनों साइड भी आपको रिफ्लेक्टर देखने को मिलते हैं दोस्तों। तो अब चलते हैं इसकी दूसरी साइड में। तो इसकी बूट स्पेस की बात करें तो इस स्कूटर में आपको 21 लीटर का काफ़ी बड़ा और काफ़ी गहरा यहाँ पर आपको सीट अंडर स्टोरेज मिल जाता है। इसके साथ ही इस स्कूटर में आपको Hybrid टेक्नोलॉजी मिलती है, जिससे ये स्कूटर आपको 55 से 60 किलोमीटर प्रति लीटर की माइलेज देता है, क्योंकि इसमें एक एक्स्ट्रा बैटरी और एक एक्स्ट्रा मोटर दी जाती है, जो कि इंजन को इकोनॉमी जोन में सपोर्ट करती है। इसमें आपको 5.2 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है। फ्यूल टैंक के अंदर की साइड में आप देख सकते हैं, इसके फ्यूल टैंक के अंदर में जो सफ़ेद वाला जो पार्ट चमक रहा है वो यहाँ पर इसका एक फ्यूल पंप दी गई है। इसमें आपको कम से कम एक लीटर पेट्रोल आपको रिजर्व करके रखना पड़ेगा। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो इसका जो फ्यूल पंप है वो ख़राब हो सकता है और आपको काफ़ी हाई मेंटेनेंस हो सकता है। इसके साथ ही यहाँ पर आपको टूल किट मिल जाती है। एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करें तो इस स्कूटर में आपको स्मार्ट मोटर जनरेटर सिस्टम मिलता है, स्टॉप एंड स्टार्ट का एक सिस्टम मिल जाता है, साइड स्टैंड के ऊपर आपको इंजन कट ऑफ का सेंसर मिलता है। जैसा कि मैंने इसका साइड स्टैंड को डाउन कर दिया है, अगर मैं इसको स्टार्ट करने की कोशिश करूंगा तो स्कूटर बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं होगा दोस्तों। इसके साथ ही यहाँ भी आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाते हैं, यहाँ पर आपको किक स्टार्ट का लीवर मिलता है। और इसके पीछे वाले टायर के साइज की बात करें तो यहाँ पर 110 90 10 का यहाँ पर आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाता है और 10 इंच का एलॉय व्हील मिलता है, 130 mm की ड्रम ब्रेक मिल जाती हैं और यूनिट स्विंग टाइप के पीछे में सस्पेंशन मिलते हैं, जिसके ऊपर में देखें तो यहाँ पर थोड़ी सी रबड़ का इस्तेमाल किया गया है।
इंजन और पावर की बात करें तो 125 सीसी का air cooled four stroke S O H C two valve fuel injected engine दिया है। इसकी मैक्सिमम पावर है 8.2 पीएस की 6500 आरपीएम पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है 10.3 एनएम का 5000 आरपीएम पर। तो अब प्राइस की बात करें तो Yamaha RayZR 125 disc brake hybrid की एक्स शोरूम कीमत है चौरासी हज़ार सात सौ तीस रुपये और इसकी ऑन रोड कीमत है एक लाख दो हज़ार नौ सौ छिहत्तर रुपये और Yamaha RayZR 125 drum brake hybrid की एक्स शोरूम कीमत है इक्यासी हज़ार तीस रुपये और ऑन रोड कीमत है अट्ठानवे हज़ार आठ सौ इक्यावन रुपये। तनुष्का ऑटो यामा मध्यम ग्राम कोलकाता शोरूम में। अगर आप भी अपनी सिटी की ऑन रोड कीमत जानना चाहते हैं तो आप अपनी सिटी का नाम कमेंट बॉक्स में शेयर कर देना, मैं आपको रिप्लाई करके बता दूंगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और DevMtr चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑल पर क्लिक कर देना। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।